हमने हिंदुस्तान के आजादी के बाद के अब तक के इतिहास में ऐसे सैकोडों प्रसंग देखे और 30 साल में उसमें से अधिकांश प्रसंग तो अपनी आखों से देखे संसद में मौजूद रहे के मीडिया गैलरी में और उस वक्त में जिस अक्बार में ज्यादा तर समय रहा उसकी सीट जो आवंटित थी वो छे नंबर थी और छे नंबर की सीट ठीक भारत के पढ़ान मंतरी के ऊपर थी मीडिया गैलरी में क्या तो एक बाद जान लीजिए ओपी सिंग जी तमाम कानून संसद ने बनाए और चाह बनाये तो यही कहा अगये बापस नहीं होंगे स्वाबा भी कहें लेकिन बापस भी हुए लोकतंत्र के यही खूबी है अनना लोगतंत्र का मर्यादा में नहीं आता विजन सिंग की पार्टी के बड़े नेता गांधी परिवार के चश्म चिराग राजीव गांधी एक बिल लेके आई थे वापस लेना पड़ा था क्या दिक्कत है हमने संविधान में संशोधन कर दिये सेकलों बार बिलतो छोटी चीज है बिलतो जोहत्तर में जून में मुरार जी भाई की सरकार आई पहला काम किया हमने संविधान में शंशोधन करा दिया कि आगे कोई इंद्रा गांधी बनी ना पाए कि क्यों संविधान से बढ़ी कोई चीज है कि दूसरी चीज मैं कहता हूँ इसको प्रतिष्ठा का विशे मत बनाईए तर्क लाकर जीतने की कोशिश मत करिए मसला पाकिस्तान से हो अफगानिस्तान से हो तो हम लोग तर्क जुटाएं अपने घर में कभी तर्क की लड़ाई लड़ी जाती कचेरी लगाते हैं क्या यह किसान और हम अलग है क्या एक ही भाप के बेटे हैं कोई नेता है को अभी नेता है को पत्रकार है को चित्रकार है कोई किसान है इनसे तर्क करेंगे क्या कचेरी लगाएंगे